पुरानी रंजिश को लेकर दो पक्षों में जमकर लाठी डंडे और ईंट पत्थर चले, जिसमें दोनों पक्षों से आधा दर्जन से ज्यादा लोग घायल हो गए, जिसके बाद सभी को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। आपको बता दें, Kannauj जिले के थाना सौरिख के ग्राम डिंगरी निवासी रामू घर से मोटरसाइकिल निकाल रहे थे कि तभी रास्ते में पड़े ईंट के ढेर से टकराकर उनकी मोटरसाइकिल गिर पड़ी, जिसके लिए वे शिकायत करने अपने पड़ोसी शिवम के दरवाजे पर गए कि तभी गाली गलौज होने लगा और देखते देखते दोनों पक्ष आमने सामने हो गए और जमकर लाठी डंडे व ईंट पत्थर चलने लगे, जिसके चलते दोनों पक्षों से करीब आधा दर्जन लोग घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने इस मामले को शांत कर मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि इन दोनों पक्षों में पहले से ही रंजिश चल रही थी, जिसके चलते इनका गुस्सा एक दूसरे पर इस कदर बरसा है।
मामला कुछ नहीं तो इनने ईंटें लगा दी थी रोड पे। सो इनकी गाड़ी गई गिर। इनने की भैया ऐसी ईंटें तुमने क्यों लगाई? सो गाड़ी गिर गई। इतने में वो लल्ला डंडा लेके आओ नीचे सोई लोग लोग मारने लगे डंडा लेके हम लोगन को। ये भी नहीं लोगन ने उदन ने और भी गटई ने महेश ने और इतने में लोगन ने डंडा चलाए ईंट पत्थर चलाए छत पर ले।